हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sonu competition classes पे। सो गाइस, जैसे कि हम Rajasthan police constable के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने अपने लास्ट वाले वीडियो में देखा था भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हमने एमसीक्यू के द्वारा डिस्कस किया था, जिसमें हमने के के पद, उसके कार्यकाल, उसके जो कार्य हैं, उनकी शक्तियां, जो भी उनके कर्तव्य वगैरह हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को सॉरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हमने एमसीक्यू के द्वारा सॉल्व किया था। सो गाइज, आज भी जो भारत भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो क्वेश्चन है वो बच चुके हैं, उसको आज हम सॉल्व करेंगे। और आज हम महान्यायवादी के क्वेश्चनों को भी, इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस है, उनको भी आज हम एमसीक्यू के एमसीक्यू के द्वारा सॉल्व करेंगे। ओके सो गाइज, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक और महान्यायवादी। आज हम इनके जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए गाइज, आज का फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस आर्टिकल में महान्यायवादी पद का उल्लेख किया गया है? संविधान के किस आर्टिकल में महान्यायवादी पद का उल्लेख किया गया है? तो ये हमारे ऑप्शन है, पहला है article 48, बी ऑप्शन है आर्टिकल 56, सी ऑप्शन है आर्टिकल 71 और डी ऑप्शन है आर्टिकल 76। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? किसमें महान्यायवादी पद का उल्लेख किया गया है? तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है डी, आर्टिकल 76 में महान्यायवादी पद का उल्लेख किया गया है। तो ये जो महान्यायवादी है वो कैसा निकाय है? एक संवैधानिक निकाय है, क्योंकि इसका जो उल्लेख है वो संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है। तो गाइस, जो भी मेरे द्वारा आर्टिकल्स जो अनुच्छेद बताए जाते हैं उनको आपको नोट डाउन करते जाना है, क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम में क्या होता है भाई, आर्टिकल्स के बारे में एक या दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो अगर आपको याद होगा तो आप उसका जो राइट आंसर है वो दे पाओगे। ओके, तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो क्या है? आर्टिकल 76। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो ये हमारे ऑप्शन है, पहला है संघीय विधि, बी ऑप्शन है भारत का महान्यायवादी, सी ऑप्शन है संघीय सचिव और डी ऑप्शन है भारत का मुख्य न्यायाधीश। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी किसे बताया गया है? तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है बी, जो भारत का महान्यायवादी होता है वो भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी या फिर कानूनी अधिकारी होता है। जो भारत का महान्यायवादी होता है वो कानून से संबंधित जो भी परामर्श देने होते हैं वो सरकार को देता है। कौन? महान्यायवादी। तो ये भारत का प्रथम कानूनी अधिकारी भी कहा जा सकता है इसको। तो देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो अभी सेकंड क्वेश्चन में हमने देखा था भाई आ, कानूनी अधिकारी कौन होता है, तो इसमें क्या हमारा ऑप्शन होगा? पहला ऑप्शन है अटार्नी जनरल, बी ऑप्शन है उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सी ऑप्शन है विधि आयोग का अध्यक्ष और जी डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या हो गया?
इसमें हमारा राइट ऑप्शन होगा ए। जो अटार्नी जनरल है, जो भारत का महान्यायाधीश है, वो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श देता है। वो विधि का प्रथम अधिकारी होता है। कौन? अटार्नी जनरल। इसका सही नाम है ये अटार्नी जनरल होता है, वो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श देता है और ये भारत का प्रथम कानूनी अधिकारी होता है। ओके, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में वह व्यक्ति कौन है जो सदस्य नहीं होता लेकिन जिसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है? ऐसा कौन सा व्यक्ति है, ऐसा कौन सा सदस्य है जो संसद का सदस्य ना होते हुए भी वह संसद को संबोधित करने का अधिकार रखता है? संसद का सदस्य ना होते हुए भी वह संसद को संबोधित करने का अधिकार रखता है। तो ये हमारे ऑप्शन है। पहला है भारत का अटार्नी जनरल, बी ऑप्शन है भारत का सॉलिसिटर जनरल, सी ऑप्शन है भारत के मुख्य न्यायमूर्ति और डी ऑप्शन क्या है मुख्य निर्वाचन आयुक्त। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? इसमें हमारा राइट ऑप्शन है ए, जो भारत का अटार्नी जनरल होता है वो जो संसद है इसके लोकसभा या फिर राज्यसभा किसी का भी सदस्य नहीं होता है, किंतु सदस्य ना होते हुए भी यह संसद को संबोधित कर सकता है और संसदीय समिति का सदस्य सदस्य भी बनने की योग्यता या फिर इसका अधिकार भी रखता है। तो जो भारत का अटार्नी जनरल है वो संसद का सदस्य ना होते हुए भी यह संसद को संबोधित भी कर सकता है और संसद की कार्यवाही में भाग भी ले सकता है, संसदीय कार्यवाही में हिस्सा भी ले सकता है और संसदीय किसी भी संसदीय समिति होती है उसमें भी यह पार्टिसिपेट कर सकता है। कौन? अटार्नी जनरल, जो भारत का महान्याय महान्यायवादी होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखते हैं हमारे कथन। पहला कथन है वह मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं है। फिर बी है उसे संसद के सदनों में बोलने का अधिकार है। फिर सी ऑप्शन है उसे संसद में मत देने का अधिकार है। और डी कथन क्या है, नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। महान्यायवादी की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो इसमें क्या पूछा गया है अभी, ऐसा कौन सा कथन है जो सही नहीं है? तो पहला कथन क्या पड़ा है कि वह मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं है, तो ये ऑप्शन भी सही है कि भाई जो महान्यायवादी होता है वो मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है। फिर भी ऑप्शन है उसे संसद के सदनों में बोलने का अधिकार है, तो ये ऑप्शन भी हमारा सही है। जो महान्यायवादी होता है वह संसद का सदस्य न होते हुए भी उसे सदनों में बोलने का अधिकार है और वह संसद को संबोधित भी कर सकता है, लेकिन वह सदन में मत देने का अधिकार नहीं रखता है, वह मतदान नहीं कर सकता, संसद में मतदान नहीं कर सकता है। कौन? महान्यायवादी।
लेकिन वो संसद की किसी भी कार्यवाही में पार्टिसिपेट कर सकता है, उसमें भाग ले सकता है। फिर सी ऑप्शन है, उसे संसद में मत देने का अधिकार है। तो ये ऑप्शन हमारा सही है इस क्वेश्चन को देखते हुए, उसे संसद में मत देने का अधिकार नहीं है। जो महान्यायवादी है वह संसद में मतदान नहीं कर सकता है। फिर डी ऑप्शन, नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो जो महान्यायवादी होता है इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का महान्यायवादी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये हमारे कथन है, पहला है वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। बी ऑप्शन है कि वह उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। क्या है कि जो महान्यायवादी होता है उसमें वही योग्यता होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। फिर सी ऑप्शन है उसे सदन के किसी भी सदन संसद के किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए। फिर डी ऑप्शन क्या है, संसद के द्वारा महाभियोग लगाकर उसे हटाया जा सकता है। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन कौन कौन से होंगे? तो पहला ऑप्शन क्या दिया गया है, वह भारत के द्वारा राष्ट्रपति सॉरी जो भारत का महान्यायवादी होता है वह उसकी जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो ये ऑप्शन हमारा राइट है। जो भारत का महान्यायवादी होता है इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किंतु राष्ट्रपति स्वयं की इच्छा से किसी भी व्यक्ति को महान्यायवादी नियुक्त नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि भाई जो मंत्रिपरिषद है, जो राष्ट्रपति होता है वो अपना समस्त कार्य किसके सिफारिश पे करता है? मंत्रिपरिषद के सिफारिश सिफारिश के ऊपर करता है। जो जो मंत्रिपरिषद के द्वारा उसको बोला जाता है वही राष्ट्रपति के द्वारा कार्य किया जाता है। ओके, तो जो मंत्रिपरिषद, जिस व्यक्ति का नाम मंत्रिपरिषद के द्वारा महान्यायवादी, जो व्यक्ति जिस व्यक्ति का नाम महान्यायवादी के लिए मंत्रिपरिषद के द्वारा भेजा जाता है उसी को राष्ट्रपति के द्वारा महान्यायवादी नियुक्त किया जाता है। तो इसमें हमारा ये जो राइट ऑप्शन हो गया कि भाई राष्ट्रपति जो महान्यायवादी उसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किंतु उसी व्यक्ति को राष्ट्रपति महान्यायवादी नियुक्त कर सकता है जिसका नाम मंत्रिपरिषद के द्वारा भेजा गया हो। फिर भी ऑप्शन है उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। तो ये ऑप्शन भी हमारा सही है। जो मायने जिस व्यक्ति को महान्यायवादी नियुक्त किया जाता है उसका पद किसके समान होता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान होता है। ओके, तो जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की जो पद के लिए योग्यता होती है वही योग्यता किसमें होनी चाहिए? महान्यायवादी पद के लिए नियुक्त व्यक्ति में होनी चाहिए। तो आपको पता है भाई न्यायाधीश के जो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश होता है उसमें कौन कौन सी योग्यता होती है? पहला कि वह दो या दो से अधिक उच्च न्यायालय में कम से कम पाँच वर्ष तक पाँच वर्ष तक जज रह चुका हो।
पहली योग्यता तो ये हो गई कि भाई वह दो या दो से अधिक न्यायालय में कम से कम कितने पाँच वर्ष तक जज रह चुका हो। फिर दूसरी योग्यता क्या है कि भाई वह उच्च न्यायालय में, किसी भी उच्च न्यायालय में कम से कम दस वर्ष तक अधिवक्ता रह चुका हो, दस वर्ष तक एडवोकेट रह चुका हो। ये जो दोनों योग्यता है वो एक सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के अंदर होती है और यही योग्यता उस व्यक्ति के पास भी होनी चाहिए जो महान्यायवादी बनने, जो जिसको महान्यायवादी नियुक्त किया जाता है। तो जिस व्यक्ति के पास ये दोनों योग्यता होती है उसको महान्यायवादी नियुक्त कर, राष्ट्रपति है महान्यायवादी नियुक्त कर सकता है। फिर सी ऑप्शन है उसे संसद के किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए, तो ये ऑप्शन हमारा रॉन्ग है, ये ऑप्शन सही नहीं है, उसे संसद का सदस्य वह नहीं हो सकता। फिर डी ऑप्शन है संसद के द्वारा महाभियोग लगाकर उसे हटाया जा सकता है, तो ये ऑप्शन भी हमारा रॉन्ग है। भाई जो महान्यायवादी होता है इसको महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा नहीं हटाया जा सकता है, क्योंकि जो महान्यायवादी है संविधान में इसको पद से हटाने के लिए किसी भी प्रक्रिया का उल्लेख नहीं किया गया है। जो राष्ट्रपति है वो अपनी इच्छा से ये जो महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है और राष्ट्रपति अपनी इच्छा से इसे पद से हटा सकता है, किंतु इसके लिए भी राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद की सिफारिश की आवश्यकता होती है। तो जब राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सिफारिश से इसे महान्यायवादी को अपने पद से हटा सकता है, तो ये महा, जो महान्यायवादी है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पे बना रहता है। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के अटार्नी जनरल विधि सलाहकार है। भारत का जो अटार्नी जनरल है वो विधि का सलाहकार है। पहला है भारत के राष्ट्रपति के, फिर बी ऑप्शन है प्रधानमंत्री के, सी ऑप्शन है लोकसभा के और डी ऑप्शन है भारत सरकार के। तो जो भारत का अटार्नी जनरल है वो आ, किसका विधि सलाहकार होता है? इसमें हमारा राइट ऑप्शन है डी, भारत सरकार के विधि का सलाहकार है। जो महान्यायवादी है वो विधि से संबंधित जो भी सलाह होती है वो भारत सरकार को देता है। ओके गाइस, तो ये भारत सरकार का विधि सलाहकार होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो ये हमारे ऑप्शन है, पहला उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, बी ऑप्शन है उसका वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के समान होता है, सी ऑप्शन है सेवानिवृत्त के पश्चात वह अन्य सरकारी से, सेवा के योग्य हो जाते हैं, और फिर डी ऑप्शन क्या है उसको राष्ट्रपति पद से हटा सकता है। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? इसमें पूछा गया है भाई जी जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है इसके संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें देखते हैं भाई कौन सा कथन सही है जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित है। तो पहला है कि भाई उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, तो ये ऑप्शन भी सही है। जो भारत का महा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है उसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है?
राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ओके, फिर बी ऑप्शन है उसका वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के समान होता है, तो ये ऑप्शन भी हमारा सही है। मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बताया था भाई जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है इसका पद किसके समान होता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति न्यायाधीश के समान होता है। तो इसका जो पद है वो न्यायमूर्ति के समान होता है, तो उसका वेतन भी किसके समान होगा? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान होगा। तो वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश है उसका वेतन कितना है? दो पॉइंट फाइव जीरो। तो जो भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है इसका वर्तमान वेतन क्या है? दो लाख पचास हजार के समथिंग इसका पर मंथ की इसका पर मंथ का इसका इनकम है या फिर इसका वेतन है। ओके, फिर नेक्स्ट है सेवानिवृत्त के पश्चात वह अन्य सरकारी सेवा के योग्य हो जाते हैं, तो ये ऑप्शन हमारा गलत है। सेवानिवृत्त के पश्चात वह अन्य किसी भी सरकारी सेवा का योग्य नहीं हो सकता है। ओके, इसके लिए यह अयोग्य है। फिर डी ऑप्शन है उसको राष्ट्रपति पद से हटा सकता है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत है। जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है इसका पद किसके समान होता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के समान होता है। तो जिस प्रक्रिया के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति को हटाया जाता है ठीक उसी प्रक्रिया के द्वारा जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होते हैं जो किए गए उसको भी उसी प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाता है। तो जो सर्वोच्च न्यायालय है उसको महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा पद से हटाया जाता है जो संसद के द्वारा लाया जाता है। महाभियोग प्रक्रिया किसके द्वारा लाई जाती है? संसद के द्वारा लाई जाती है और इसी प्रक्रिया के द्वारा cag को भी अपने पद से हटाया जाता है। तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया भाई, राष्ट्रपति इसे अपनी इच्छा से पद से हटा नहीं सकता है। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा निम्नलिखित का एक मित्र एवं मार्गदर्शक होता है। जो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है वो किसका मित्र एवं मार्गदर्शक होता है? तो ये हमारे ऑप्शन है। पहला है प्रवर समिति का, बी ऑप्शन है प्राकलन समिति का, सी ऑप्शन है प्रधानमंत्री का और डी ऑप्शन है लोक लेखा समिति का। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? इसमें हमारा राइट ऑप्शन है डी। भारत का जो नियंत्रक है वो महालेखा परीक्षक है वो किसका मित्र और मार्गदर्शक होता है? लोक लेखा समिति का मित्र और मार्गदर्शक इसको कहा जाता है। cag को cag मार्गदर्शक व इसे बड़ा भाई भी कहा जाता है।
cag को लोक लोक लेखा समिति का मित्र मार्गदर्शक और इसे बड़ा भाई भी कहा जाता है, क्योंकि लोक लेखा समिति के द्वारा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो संचित निधि से संबंधित जो रिपोर्ट होती है, जो वार्षिक प्रतिवेदन से संबंधित जो रिपोर्ट होती है, वो किसको संबोधित करता है? राष्ट्रपति को संबोधित करता है और राष्ट्रपति के द्वारा वो रिपोर्ट संसद के पटल पर रखवाई जाती है। ओके, तो संसद उस रिपोर्ट की जांच के लिए लोक लेखा समिति का गठन करती है। तो आपको पता है भाई लोक लेखा समिति का गठन किसके द्वारा किया जाता है? संसद के द्वारा किया जाता है। क्यों? उस रिपोर्ट की जांच के लिए। तो लोक लेखा समिति के द्वारा cag की रिपोर्ट की जांच की जाती है, इसलिए cag को लोक लेखा समिति का क्या कहा जाए, क्या माना जाता है? मित्र, मार्गदर्शक एवं बड़ा भाई भी माना जाता है। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकनिधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? लोकनिधि का अभिभावक, अभी क्या पूछा गया है? लोकनिधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है, पहला है राष्ट्रपति को, बी ऑप्शन है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को, सी ऑप्शन है संसद को और डी ऑप्शन है मंत्री परिषद को। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? इसमें हमारा राइट ऑप्शन है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को लोकनिधि का अभिभावक भी कहा जाता है, यानी कि केंद्र या राज्य की संचित निधि, संचित निधि जिसे क्या कहा जाता है? लोक निधि भी कहा जाता है, जिसमें सार्वजनिक धन, जिसमें सार्वजनिक धन आता है, इसे लोक निधि भी कहा जाता है, क्योंकि जो जन, जो भारत के नागरिकों के द्वारा टैक्स या फिर जीएसटी से संबंधित जो भी कर वगैरह दिए जाते हैं वो कहाँ पे जाते हैं? संचित निधि में जाते हैं, ओके, डाले जाते हैं। तो ये इसको क्या कहा जा सकता है? सार्वजनिक धन या फिर लोक निधि भी कहा जाता है। इसके अभिभावक कौन होते हैं? नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, क्योंकि इसका जो भी आय व्यय से संबंधित जो लेखा जोखा होता है वो संचित लोग सॉरी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा, cag के द्वारा इसका लेखा जोखा रखा जाता है, इसलिए इसका अभिभावक किसको कहा गया है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को कहा गया है। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग तो ले सकता है लेकिन मतदान नहीं कर सकता? तो ये जो क्वेश्चन है वो हमारा रिपीट किया गया है। यहाँ पे पहले क्या था कि भाई जो लोकसभा संसद की कार्यवाहियों में भाग तो ले सकता था किंतु मतदान नहीं कर सकता। तो इसमें जो आपका क्वेश्चन है वो घुमा के दिया गया है ना, इसमें दिया गया है लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग तो ले सकता है किंतु मतदान नहीं कर सकता। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा?
आप आइडिया लगा सकते हो, इसमें हमारा राइट ऑप्शन होगा अटॉर्नी जनरल, भारत का महान्यायवादी जो लोकसभा या फिर राज्यसभा है या फिर संसद भी कह सकते हैं, यहाँ पे संसद भी आ सकता है, लोकसभा भी आ सकता है और राज्यसभा भी आ सकता है। उनकी कार्यवाहियों में भाग तो ले सकता है किंतु उसमें मतदान नहीं कर सकता। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? अटॉर्नी जनरल। गाइस देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संघ के लेखा संबंधी प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम निम्न में से किसको प्रस्तुत किया जाता है? जो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, जो संघ एवं राज्यों से संबंधित जो लेखा लेखा जोखा होता है, इससे पर, जो इसके रिपोर्ट्स होते हैं वो किसको संबोधित करता है? तो इसमें पहला ऑप्शन है लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को, बी ऑप्शन है लोकसभा के अध्यक्ष को, सी ऑप्शन है भारत के कानून मंत्री को और डी ऑप्शन है भारत के राष्ट्रपति को। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? डी, भारत के राष्ट्रपति को। जो कैग होता है वो भारत केंद्र से संबंधित जो संचित निधि होती है उसकी रिपोर्ट राष्ट्रपति को संबोधित करता है और राज्य से संबंधित संचित निधि की जो रिपोर्ट है वो राज्य, उस राज्य के संबंधित राज्यपाल को संबोधित करता है। तो जो राष्ट्रपति है वो उस रिपोर्ट को संसद के पटल पर रखवाता है, संसद के पटल पर रखवाता है और राज्यपाल विधानमंडल के पटल पर उस रिपोर्ट को रखवाता है जांच के लिए। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत के CAG नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कार्य करते हैं। पहला ऑप्शन नागरिक स्वतंत्रता के संरक्षक के रूप में, बी है लोक वित्त संरक्षक के रूप में, सी है सरकार के मुख्य विधिक सलाहकार के रूप में और डी है उपयुक्त सभी के संरक्षक के रूप में। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? जो CAG है वो किससे संबंधित कार्य करते हैं, किसके संरक्षक के रूप में कार्य करते हैं? तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन होगा डी, बी, लोक वित्त संरक्षक के रूप में। जो CAG है वो लोक वित्त के संरक्षक के रूप में कार्य करते हैं। CAG के द्वारा अभी मैंने बताया भाई CAG जो केंद्र और राज्य से संबंधित जो संचित निधि होती है उसमें आय व्यय का लेखा जोखा किसके द्वारा किया जाता है? CAG के द्वारा किया जाता है। तो CAG लोक वित्त के संरक्षक के रूप में कार्य करती है। इसमें हमारा राइट ऑप्शन हो गया बी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद को धारण करता है? तो पहला ऑप्शन है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, बी ऑप्शन है मुख्य निर्वाचन आयुक्त, सी ऑप्शन है लोकसभा अध्यक्ष और डी ऑप्शन है भारत का महान्यायवादी। ऐसा कौन सा है जो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है? तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? जो भारत का महान्यायवादी है वो अपने पद पर किसके प्रसाद पर्यंत बना रहता है? राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। तो जो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है इसकी, इसको किस प्रक्रिया के द्वारा अपने पद से हटाया जाता है? महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा।
भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा अपने पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति स्वयं की इच्छा से इसे अपने पद से नहीं हटा सकता। जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है इसको भी इसी प्रक्रिया के द्वारा अपने पद से हटाया जाता है। और लोकसभा का अध्यक्ष है, इसको संसद में, संसद के जो सदस्य होते हैं, सदस्यों के द्वारा बहुमत के द्वारा इसे अपने पद से हटा सकते हैं। दो तिहाई बहुमत के द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को अपने पद से हटाया जा सकता है। तो इन तीनों का, इन तीनों को पद से हटाने के लिए संविधान में प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है, किंतु महान्यायवादी है इसको पद से हटाने के लिए संविधान में कहीं भी इसको पद से हटाने के लिए किसी भी प्रक्रिया का उल्लेख नहीं किया गया है। इसलिए जो भारत का महान्यायवादी होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पे बना रहता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पे बना रहता है। तो राष्ट्रपति अपनी इच्छा से इसे अपने पद से हटा भी सकता है, किंतु इसके लिए राष्ट्रपति को किसकी सिफारिश की आवश्यकता होती है? मंत्रिपरिषद की सिफारिश की आवश्यकता होती है। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या हो गया? डी इसमें हमारा राइट ऑप्शन है, भारत का महान्यायवादी जो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद को धारण करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसके समान है? जो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है उसको पद से हटाए जाने की प्रक्रिया किसके समान होती है? पहला ऑप्शन है लोकसभा अध्यक्ष, बी ऑप्शन है भारत का महान्यायवादी, सी ऑप्शन है उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश और डी ऑप्शन है संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष। तो गाइज मैंने आपको पहले वाले वीडियो में भी बताया था भाई जो cag होता है उसको पद से किस, उसका जो पद है वो किसके समान होता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान होता है। तो इसको पद से हट, हटाया भी किसके, कि कौन सी प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाएगा? उसको महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाएगा। ओके, तो जो भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होता है इसको उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को जिस प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाता है उसी प्रक्रिया के द्वारा के को भी अपने पद से हटाया जाता है महाभियोग प्रक्रिया लगाकर। ओके गाइज, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के महान्यायवादी कौन है? वर्तमान में भारत का न्यायवादी महान्यायवादी कौन है? तो पहला ऑप्शन है के के वेणुगोपाल, बी ऑप्शन है उर्जित पटेल, सी ऑप्शन है ओम बिरला और डी ऑप्शन है शरद कुमार। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? ए इसमें हमारा राइट ऑप्शन है के के वेणुगोपाल वर्तमान में महान्यायवादी के पद पर कार्यरत हैं। जो के के वेणुगोपाल हैं ये अगस्त, इन्होंने अगस्त 2017 में अपने पद को धारण किया था। अगस्त 2017 में इन्होंने महान्यायवादी पद को धारण किया था और इनका जो कार्यकाल है वो कितना होता है? तीन वर्ष का होता है। किंतु वर्तमान में जो के के वेणुगोपाल है, इनका जो कार्यकाल है वो इनके कार्यकाल में एक वर्ष की वृद्धि की गई है केंद्र सरकार के द्वारा। केंद्र सरकार अपनी इच्छा से अगर चाहे तो इनके पद में वृद्धि भी कर सकता है, किंतु इनका जो पद का, इनका जो कार्यकाल होता है वो कितना होता है? ओनली तीन वर्ष का होता है। केंद्र सरकार अगर चाहे तो इनके पद में वृद्धि भी कर आ, कर सकती है। तो जो के के वेणुगोपाल है, इन्होंने अपने पद को कब धारण किया था? अगस्त 2017 में धारण किया था, किंतु एक वर्ष की इनके पद में वृद्धि की गई है केंद्र सरकार के द्वारा। तो अभी वर्तमान में के, जो के के वर्तमान में महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल। ओके गाइस, देखते हैं नेक्स्ट। आई होप कि मेरे द्वारा बताए गए सभी क्वेश्चन आंसर आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे ना। तो गाइज आपको इन क्वेश्चनों से संबंधित जो भी पीडीएफ प्राप्त करनी हो तो वो सोशल मीडिया पे जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से आप प्राप्त कर सकते हो। फिर Facebook Sonu classes and Instagram Sonu education groups पे भी हमें फॉलो कर सकते हो। सो गाइज आज का जो हमारा टॉपिक था वो यहीं पे समाप्त होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.